Hello student, today we will start a new lesson of English N C E R T class fourth, grade two, chapter two. Chapter name है The Little Fir Tree. इस Lesson में हम एक छोटे से फर ट्री के बारे में रीड करेंगे। So let's start. Shetty the magician was returning home when all of a sudden it began to rain. इस Lesson में एक शेटी नाम का मैजिशियन है। जब वो शेटी घर वापस लौटता है तो अचानक से ही बारिश शुरू हो जाती है। It rained heavily. बारिश बहुत जोर जोर से होने लगती है। Shetty looked around for shelter and saw a pretty little fir tree. और शेटी चारों तरफ एक छायादार कोई चीज़ ढूंढता है और उसे क्या दिखती है? उसे एक सुंदर सा फर ट्री दिखता है। He ran towards it as fast as he could. और वो तेजी से भागते हुए उस पेड़ की तरफ जाता है। Soon the rain stopped. और बहुत जल्द ही बारिश रुक जाती है। Shetty was happy that he did not get wet. और शेटी खुश होता है कि वो उस बारिश से भीगा नहीं, गीला नहीं हुआ वो। Thank you, you have been kind to me. और जो मैजिशियन है, जो शेटी है, वो उस ट्री को thank you बोलता है क्योंकि वो पेड़ उसके लिए दयालु बना। I would like to reward you. और शेटी कहता है उस ट्री से कि मैं तुम्हें, रिवॉर्ड मीन्स होता है इनाम, मैं तुम्हें कुछ इनाम देना चाहता हूँ। Ask for four wishes and I will grant them, said the magician. और मैजिशियन बोलता है कि मुझसे कुछ फोर विशेस मांगो जिनको मैं पूरी करूंगा। ऐसा कौन बोलता है? मैजिशियन बोलता है उस ट्री से। The sad fir tree had leaves like needles and no birds ever made their nest on it, so it said. जो दुखी फर ट्री था वो ये बोलता है कि मेरे पास कैसी पत्तियां हैं, मेरे पास निडल लीव्स हैं, नुकीली पत्तियां हैं, जिस कारण कोई भी चिड़िया मेरे पेड़ में घोंसला नहीं बनाता है। ऐसा कौन बोलता है? ऐसा वो फर ट्री बोलता है। I wish I had green leaves like my other friends. और वो ये बोलता है कि मैं चाहता हूँ मेरे पास हरी पत्तियाँ हों जैसे मेरे अदर फ्रेंड्स के पास है। Next morning its wish was granted. अगली सुबह उसकी ये विश पूरी हो जाती है। Soon a goat came along and ate all the green leaves. लेकिन अचानक से ही वहाँ पे एक बकरी आती है और उस पेड़ की सारी पत्तियाँ वो खा चुकी होती है। Oh dear, said the fir tree, I wish I had gold leaves as goats do not eat gold leaves. और वो इसके बाद फर ट्री बोलता है कि काश मेरे पास गोल्ड लीव्स होती, सोने की पत्तियाँ होती, जिनको ये जो गोट है वो बकरी उनको नहीं खा पाती थी। When the little fir tree woke up the next morning, it was surprised to see gold leaves. और जब वो फर ट्री अगली सुबह को उठता है सोने से तो वो बहुत ही सरप्राइज मीन्स वो बहुत ही चौंक जाता है अपने सोने की पत्तियों को देख के। How happy I am, it said. और वो ये कहता है कि मैं आज कितना खुश हो गया हूँ।
A man came along and stole the gold leaves. और एक आदमी आता है और उन सोने की पत्तियों को चुरा के ले जाता है। I wish I had glass leaves instead. और इसके बाद फर ट्री बोलता है कि इसके बजाय मेरे पास कांच की पत्तियां होती। Man not steal glass leaves. और जो मैन है, जो आदमी थे, वो मेरी ग्लास की पत्तियों को चुरा भी नहीं पाते थे। The next morning its glass leaves shone in the bright sun. और अगली सुबह उसकी वो कांच की पत्तियां सूरज की रोशनी के साथ चमकती हैं। How happy I am, it said. और वो ये कहता है फर ट्री कि मैं कितना खुश हूँ। At night the wind blew woo all the glass leaves broke. और रात को क्या होता है, उसी रात को बहुत तेज से हवा बहती है और उसकी सारी कांच की पत्तियां टूट जाती है। Oh dear, said the fir tree, I like my old needle like leaves best, for goats do not eat them. इसके बाद फर ट्री बोलता है कि इससे अच्छा मेरी सबसे बेस्ट मेरी निडल लीव्स थी जिनको गोट्स भी नहीं खाती थी। No man can steal them, और उनको कोई चुरा भी नहीं पाता था। The wind will do them no harm, और जो हवा थी वो उनको कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा पाती थी। ऐसा कौन बोलता है? ऐसा वो फर ट्री बोलता है। The tree went to sleep. इसके बाद ट्री सोने चला जाता है। When it woke up the next morning, it had all its needles back again. और जब वो अगली सुबह उठता है सोने से तो वो देखता है कि मेरी जो निडल लीव्स थी वो वापस आ गई हैं। Oh, I never was so happy, said the little fir tree. और लिटिल फर ट्री बोलता है कि मैं इससे पहले इतना खुश कभी नहीं हुआ। तो इतनी थी हमारी स्टोरी। इस स्टोरी में हमने कई सारे न्यू वर्ड्स पढ़े हैं, जैसे कि प्रिटी, प्रिटी मीन्स होता है सुंदर, निडल्स, निडल्स मीन्स नुकीली, लीव्स, लीव्स मीन्स पत्तियां, गोल्ड, गोल्ड मीन्स सुनहरी, And लास्ट है हमारा स्टोल, स्टोल मीन्स चुराना। इसके बाद हम इस Lesson के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है टिक the correct answer. जो यहाँ पे राइट आंसर होगा हमें उस पर टिक करना है। क्वेश्चन ए है the pretty little fir tree was happy with gold leaves, but जो लिटिल फर ट्री था वो अपनी गोल्ड लीव्स के साथ खुश था, लेकिन, तो ऑप्शन ए है a goat came along and ate them, all the leaves got wet in the rain, a man stole them. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अ मैन स्टोल देम। तो हम इसमें राइट टिक करेंगे। क्वेश्चन बी है the fir tree was sad, fir tree दुखी था। तो ऑप्शन ए है because it had yellow leaves, because it had needle like leaves, because it was very short. तो इसका हम राइट आंसर क्या लिखेंगे, किस पे राइट टिक करेंगे हम? Because it had needle like leaves. Question C है the fir tree was not happy with the gold leaves. जो फर ट्री था वो अपने गोल्ड लीव्स के साथ खुश नहीं था। तो इसका राइट आंसर हम क्या लिखेंगे?
Because the goats came and ate them, a man stole them, the gold leaves broke. तो इसका राइट आंसर क्या है? A man stole them. इसमें हम राइट टिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी है वर्ड बिल्डिंग। क्वेश्चन वन है, by changing the circled word to its opposite rewrite these sentences, one has been done for you. यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा है, उस सेंटेंस में एक सर्कल्ड वर्ड है, तो हमें उस सर्कल्ड वर्ड का अपोजिट लिखना है। जैसे कि ए वाला यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। जैसे यहाँ पे लिखा है I carry a light bag to school every day, तो यहाँ पे सर्कल्ड वर्ड कौन सा है? लाइट। तो लाइट का अपोजिट हम लिखेंगे I carry a heavy bag to school every day. तो इसी टाइप से हमें ये अदर क्वेश्चन भी करने हैं। तो हम बी वाला स्टार्ट करेंगे, रीना वॉन the race. तो यहाँ पे वॉन का हमें अपोजिट लिखना है, तो क्या लिखेंगे हम? Reena lost the race. Question C है I love eating vegetables, तो इसका आंसर हम लिखेंगे I hate eating vegetables. Question D है this glass of milk is full, तो इसका आंसर हम लिखेंगे this glass of milk is empty. Last है हमारा the old man is wise, तो इसका आंसर हम लिखेंगे the old man is foolish. Question two है now give the opposite of the words below by adding un और इम। हमें यहाँ पे इन वर्ड्स के अपोजिट लिखने हैं जो यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, और हमें इन वर्ड्स के अपोजिट लिखते टाइम हमें यहाँ पे क्या ऐड करना है? अन और इम को हमें ऐड करना है। तो नंबर वन में लिखा है हैप्पी, हैप्पी का अपोजिट हम लिखेंगे अनहैप्पी। इसके आगे लिखा है इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट का अपोजिट है अनइम्पॉर्टेंट। नंबर टू पे है पोलाइट, पोलाइट का अपोजिट हम लिखेंगे इम्पोलाइट। फिर है परफेक्ट, परफेक्ट का इम्परफेक्ट। नंबर थ्री में लिखा है सीन, सीन का अपोजिट अनसीन। हेल्दी, हेल्दी का अपोजिट हम लिखेंगे अनहेल्दी। प्रॉपर, प्रॉपर का अपोजिट इम्प्रॉपर। फिर है सेफ, सेफ का अपोजिट अनसेफ। इसके बाद लिखा है लकी, लकी का अपोजिट अनलकी। पेशेंस, पेशेंस का अपोजिट इम्पेशेंट। लास्ट में लिखा है इम्पॉसिबल, पॉसिबल का अपोजिट हम लिखेंगे इम्पॉसिबल। इसके बाद है प्योर, प्योर का अपोजिट इम्प्योर। इसके बाद क्वेश्चन थर्ड है, यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया गया है, उसे हम रीड करेंगे। Rita loved her dog Sheru. Every day Sheru would go out of the house and come back himself. But one day he did not come home. Rita looked everywhere for him. Tears rolled down her cheeks. Sheru was lost. He was nowhere to be found. Rita was crying when she reached home. She got into her bed. All of a sudden something jumped on her. Can you guess who it was? Rita was very happy. Give the opposites of the word in blue. इस पैराग्राफ में कई सारे ब्लू वर्ड हैं जिनका हमें अपोजिट लिखना है, तो हम इनका अपोजिट लिखेंगे। नंबर वन में ब्लू वर्ड कौन सा है? लव्ड। लव्ड का अपोजिट हम लिखेंगे हेटेड। फिर है गो आउट, गो आउट का अपोजिट लिखेंगे हम कम in. फिर है कम, कम का अपोजिट लिखेंगे हम गो।
फिर है एवरीवेयर, एवरीवेयर का अपोजिट नाउवेयर। फिर है डाउन, डाउन का अपोजिट अप। लॉस्ट, लॉस्ट का अपोजिट लिखेंगे हम फाउंड। नाउवेयर, नाउवेयर का अपोजिट एवरीवेयर। इसके बाद है क्राइंग, क्राइंग का अपोजिट लाफिंग। And लास्ट लिखा है यहाँ पे हैप्पी, हैप्पी का अपोजिट हमें लिखना है सैड। इसके बाद हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है let's write. इसका क्वेश्चन वन है rewrite the passage below using capital letters where necessary. हमें इस पैसेज को दोबारा से राइट करना है और जहाँ पे हमें लगता है कि यहाँ पे कैपिटल लेटर्स का यूज़ होना है वहाँ पे हम कैपिटल लेटर्स का यूज़ करेंगे। ओके, तो हम इसका नंबर वन का आंसर हम लिखेंगे। यहाँ पे लिखा है वन, तो वन का हम ओ कैपिटल लिखेंगे। वन सैटरडे, सैटरडे का एस कैपिटल। आफ्टरनून अमरजीत, तो अमरजीत नेमिंग वर्ड है तो हम अमरजीत का ए कैपिटल लिखेंगे। Amarjeet and his little sister Rani, Rani में हम आर कैपिटल लिखेंगे। Went for a picnic to India, तो हम इंडिया का आई कैपिटल लिखेंगे। गेट, गेट का आई भी हमें कैपिटल लिखना है। Full stop. There, there का T capital. They saw ducks, water and their friend Raj, Raj का हम आर कैपिटल लिखेंगे। फुल स्टॉप हमें यहाँ पे पुट करना है। क्वेश्चन टू भी हम इसी टाइप से करेंगे। क्वेश्चन टू में हमें फुल स्टॉप यूज़ करना है और जहाँ पे हमें लगता है कि एक्सक्लेमेशन मार्क आएगा, कॉमा आएगा, वो हमें यहाँ पे पुट करना है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे ओ, ओ का हम ओ कैपिटल then H, तो ओ लिखने से पहले हम इन्वर्टेड कॉमा पुट करेंगे। ओ डियर, डियर के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क और inverted comma close. Said the fir tree, full stop. इसके बाद लिखा है आई, तो आई से पहले हम इन्वर्टेड कॉमा पुट करेंगे। Inverted comma I like my old needle like leaves best for goats, don't eat them and no man can steal them. Inverted comma close और हम यहाँ पे फुल स्टॉप पुट करेंगे। इसके बाद हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है let's talk. Question one है look at the picture below. यहाँ पे एक नीचे पिक्चर दी गई है जिसे हमें देखना है। In the yellow box there are eight things, और येलो बॉक्स में एट थिंग्स लिखी गई हैं। Six of them you can see in the picture, और इनमें से एट थिंग्स में से सिक्स थिंग्स हम पिक्चर में देख सकते हैं। The other two you can not see, और जो अदर टू थिंग्स हैं हम उन्हें पिक्चर में नहीं देख सकते हैं। Write down the four things that you can see. हमें इस पिक्चर में फोर थिंग्स को हमें यहाँ पे लिखना है जिनको हम पिक्चर में देख सकते हैं।
तो हमें पिक्चर में जो फोर थिंग्स दिखाई दे रही है हम उन्हें नीचे ब्लैंक्स में लिखेंगे। तो हम इन ब्लैंक्स में लिखेंगे, नंबर वन ब्लैंक में लिखेंगे हम डक्स, फिर सेकंड ब्लैंक में हम लिखेंगे बॉय, थर्ड ब्लैंक में हमें लिखना है girl and last fourth blank में हम लिखेंगे ट्री। ओके, क्वेश्चन टू है look at the picture again, describe the picture. हमें ये पिक्चर दोबारा से देखनी है और हमें पिक्चर को डिस्क्राइब करना है। तो हम इसे दोबारा से देखेंगे, इसके बाद हम पिक्चर को डिस्क्राइब करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, इसका आंसर लिखेंगे हम टू का answer, a boy and a girl have come to a park for outing. They are enjoying the natural scene by the side of a pond. Two ducks are swimming in the water. The girl has spread a mat on which she has put lunchbox, bananas, ball, et cetera. A bird is sitting near the mat. The boy is looking at the bird. He looks happy. Okay. इसके बाद क्वेश्चन थर्ड है which of the following actions would make others happy oblique unhappy. यहाँ पे कुछ एक्शंस लिखे गए हैं, हमें उन एक्शंस को जिन जो एक्शन हमें अदर पीपल को हैप्पी करते हैं वो हम एक कॉलम में लिखेंगे और जो अदर पीपल को अनहैप्पी करते हैं हम उन्हें एक कॉलम में लिखेंगे। तो सबसे पहले हम actions that makes people happy हम इस कॉलम को फिल करेंगे। तो नंबर वन में हम लिखेंगे respecting elders, number two blank में हम लिखेंगे बीइंग पोलाइट, इसके बाद हम लिखेंगे प्लेइंग विथ फ्रेंड्स, इसके बाद हम लिखेंगे विजिटिंग अ सिक फ्रेंड, इसके बाद लिखेंगे हम caring for pets and last में हम लिखेंगे बीइंग ऑनेस्ट। इसके बाद हम दूसरा कॉलम फिल करेंगे actions that make people unhappy, ऐसे एक्शंस जो पीपल को अनहैप्पी करते हैं। तो हम लिखेंगे सबसे पहले not saying thank you, इसके बाद not sharing watching television all day and then telling lies, इसके बाद हम लिखेंगे बीइंग ग्रीडी, लास्ट में हम लिखेंगे getting angry easily. Okay student, तो ये Lesson हमारा कंप्लीट हो चुका है। आपको ये Lesson अच्छे से रीड करना है और जितने हमने इसमें न्यू वर्ड्स पढ़े हैं आपको वो लर्न करने हैं, अपनी नोटबुक में आपको मेंशन करने हैं और जितने एक्सरसाइज हमने अभी तक करी है आपको वो अपनी NCERT Book में फिल करनी है। Okay, thank you.